आपके हिसाब से अब आगे क्या? कश्मीरी पंडित कह रहे हैं कि हमें रिलोकेट करो और कोई दूसरा रास्ता नहीं है, पर आपको कुछ समझ में आ रहा है कि सुरक्षा अगर मुहैया होनी है तो किस तरीके से?
देखो, सुरक्षा
श्वेता जी, ये मैंने अभी एक हताशा जैसी बात सुनी है कि साहब ये हाइब्रिड वॉरफेयर है, ये नेमलेस फेसलेस टेरर है। मैं आपको इसकी रूट बताता हूं ये क्या हुआ था। आज से छह सात साल पहले मैंने चिल्लाना शुरू किया था कि कृपया मारे गए आतंकियों के धूमधाम से जनाजे मत निकलवाइए। बुरहान वानी का हो, अब जाकिर मूसा का हो, इन सब बात सुनिए ना, बात सुनिए।
नहीं, पर सुशील जी वो तो बंद किया गया ना, वो तो बॉडीज अब हैंडओवर ही नहीं होती हैं। जी
तीन साल तक वो चले और उन तीन सालों में जो इम्प्रेशनेबल माइंड्स थे, जो किशोर थे, जिन्होंने उस वक्त ये मार्टिडम का जज्बा देखा, आज वो बीस, बाईस, तेईस, चौबीस साल के फेसलेस टेररिस्ट हैं।
हम्म
उन्हीं के हाथ में पिस्तौल पकड़ाई जा रही है। आज वो फसल काट रहे हैं आप जो उस दिन बोई थी। कौन जिम्मेदारी लेगा उसकी? दूसरी बात, ये जो कहना कि साहब छह महीने पहले इतनी पत्थरबाजी थी, आज इतनी है, इतने एनकाउंटर थे, आज इतने हैं, इसका पाखंड देखिए। जब एनकाउंटर बढ़ते हैं तो कहते हैं देखिए हमने ज्यादा आतंकवादी मार दिए, हमने तो कितने आतंकवादी मार दिए। और जब एनकाउंटर घटते हैं तो कहते हैं देखिए अब शांति, अब एनकाउंटर नहीं हो रहा है, तो चित भी मेरी पेट भी मेरी, इस तरह जतलाया जाता है अपनी पीठ पे हाथ। मैं आपसे एक एक सवाल पूछना चाहूंगा। अमेरिका में बीस साल से एक भी बड़ा आतंकवादी हमला नहीं हुआ, क्या उन्होंने यह निष्कर्ष निकाला कि जिहाद का खतरा टल गया है? क्या इस तरह आप जिहाद को आंकते हैं? क्या इस तरह आप आतंक की पैमाइश करते हैं? पिछले साल अमेरिका ने होमलैंड सिक्योरिटी पर आज तक का सबसे बड़ा बजट दिया है। वो मूर्ख है क्या? आप जिहाद को क्रिकेट के स्कोर की तरह नापना बंद कीजिए। पहल उनके हाथ में है, वो जब चाहे, जिसे चाहे, जहां चाहे मारते हैं या फिर अपना असला, अपनी जानें हिफाजत में रखते हैं किसी अगले दिन के लिए। और हम हैं कि सिर्फ जवाबी कार्रवाई में संतुष्ट हैं। वो मार के जाते हैं तो चलो ढूंढो किसने मारा। हम ये नहीं देखते कि शुरू में ही धरपकड़ हो, छानबीन हो। कहते हैं साहब हर एक की जामा तलाशी नहीं ली जा सकती। क्यों नहीं ली जा सकती? आप कोने कोने पर नाके लगाइए और ये दहशत बनेगी दहशतगर्दों में कि चेकिंग हो रही है। आपने सारे चेक पॉइंट्स उठा दिए हैं, आपने बंकर्स जो शहरों के बीचों बीच से उखाड़ के फेंक दिए हैं, आपने ड्रॉप गेट्स हटा दिए हैं, क्योंकि आप दिल जीतने बैठ गए हैं जिहाद का। और दिल जीतने बैठने के लिए फिर आप जिहाद से लड़ नहीं पाएंगे। आपकी नीति ही है मैनेज करना, कंटेन करना। आपकी नीति नहीं है कि उसका जबड़ा उखाड़ना।
और इसकी कीमत ये इनोसेंट जान दे के चुका रहे हैं।
जमीन पर यह परिवर्तन वाकई हुआ है, उसका कितना खामियाजा उठाना पड़ा है वो वाकई एक जांच का विषय हो जाता है। लेकिन अभय दुबे जी, आपको जोड़ना चाह रहे हैं इसमें।
श्वेता जी देखिए, मैं सरकार से निवेदन करना चाहता हूँ, प्रधानमंत्री जी कुछ मत करिए। अपने पूर्व प्रधानमंत्रियों के जितने इंटरलोक्यूटर्स हैं, जितने उन्होंने कमेटी बनाई है, उनकी रिपोर्ट एक बार पढ़ने की कोशिश कीजिए, चाहे वो केसी पंत हो, चाहे वो एन एन वोरा हो, चाहे वो पडगांवकर हो, चाहे वो जेटली साहब या जेठमलानी जी हो। आप सेंटर स्टेट रिलेशन पर फोकस करके क्या कह रहे हैं अभी सारे विशेषज्ञ कि वहां के जो इनोसेंट यूथ जिन्होंने कभी अपराध में भाग नहीं लिया वो आतंकवादियों की भूमिका निभा रहे हैं। इसका मतलब है आपने घाटी के नागरिकों से प्रतिशोध लेकर चुनाव लड़ा। अभी गौरव भाटिया जी कह रहे थे अटल बिहारी वाजपेयी जी की नीति का मैं खुलासा करता हूं। कौन है जानते हैं आप? जिनको आपने सरकार बनानी थी पी डी पी के साथ, जिनको स्टेक होल्डर बताया था, आज जिनको आतंकी बता रहे हैं ना, वो लोग मिलने आए। मीरवाइज उमर, अब्दुल गनी भट्ट, बिलाल लोन। और किसने बहिष्कार किया, किसको न्योता दिया था अटल जी आडवाणी जी ने, जानते हैं आप? यासीन मलिक को और शब्बीर शाह को, जिन्होंने इनकार कर दिया आने से। आपको शर्म नहीं आई?
वो दूसरी तस्वीर दिखा रहे हैं गौरव भाटिया आपको,
मैं मैं वही कह रहा हूं, ये देखिए ना, मैं तो सबके
आपको यासिन मलिक और मनमोहन सिंह की तस्वीर दिखा रहे हैं वो।
यासीन मलिक ने इनकार कर दिया इनके पास आने से, ये उनको स्टेक होल्डर बता रहे थे, अटल जी ने भी उनको बुलाया। क्या हुआ पी डी पी के साथ मुझे बताइए ना। सैफुल्लाह की तस्वीर क्यों नहीं बताते?
चलिए श्वेता जी अपना उत्तर दे दो, काफी लोगों ने आरोप लगाए हैं।
आतंकी जिसको आपने टिकट दिया दो हज़ार तेरह में, सैफुल्लाह जैसे आतंकी को आपने वार्ड नंबर तेरह से कश्मीर में टिकट दिया, पंडितों की हत्या का आरोपी। हमने कहा था मसरत आलम का प्रिवेंटिव डिटेंशन ऑर्डर मान लीजिए एस पी का, आपने छोड़ा, उस दिन से ये तबाही प्रारंभ हुई।
चलिए श्वेता जी, अरे चलिए
आप बुरहान वानी के घर मुआवजा लेकर गए, आज निर्मल सिंह कहाँ है उप मुख्यमंत्री?
अब श्वेता जी,
गुप्ता जी को बिठाया, पूछिए ना कि वो मुआवजा देने गए कि नहीं गए। आसिया अंद्राबी को ब्रांड एम्बेसडर आपने बनाया। जब सत्ता की भूख मिटानी थी तो अलग स्वरूप था। आज हम देश के प्रधानमंत्री से कह रहे हैं
श्वेता जी समय बराबर मिलेगा,
जी
कि आप फिर
अच्छा लगेगा।
जी
से फिर से आपको ये कमेटी, सुनिए आखिरी बात कहना चाहता हूं, फिर से एक कमेटी का गठन कीजिए।
सवाल हमसे पूछे जा रहे हैं, समय दीजिए थोड़ा।
वहां पर गंभीरता इतनी बढ़ गई कि चाइनीज कॉप्टर से और चाइनीज राइफल से ड्रग्स ड्रॉप किए जा रहे हैं, वेपन्स ड्रॉप किए जा रहे हैं। और वो कौन से चाइनीज वेपन से जानती हैं आप? जो इकोनॉमिक कॉरिडोर की सिक्योरिटी के लिए लगे हैं। तो अकेला pakistan नहीं, सरकार अपना काम करे, अपने डिप्लोमेटिक रिलेशंस को यूज करके pakistan पर दबाव बनाए, चाइना से चर्चा करे, वहां के नागरिकों का विश्वास जीते, गवर्नेंस पर काम करे। अभी प्रियंका चतुर्वेदी जी ने बताया, उन्होंने तो चिट्ठी लिखकर पूछा, मैंने उनके खुद का जवाब पढ़ा राज्यसभा का, उसमें उन्होंने बताया कि एक हजार पच्चीस सिर्फ घर बनाए, छह हजार इन्होंने कहा था कि हम उन, उनके लिए आपात
ठीक है, बता ठीक है, हम जल्दी से जवाब ले लेते हैं।
श्वेता जी ये तो ठीक बात नहीं है,
जी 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 गौरव
की व्यवस्था।
ये ठीक बात नहीं है, सॉरी।
जी बताइए।
ये ठीक बात नहीं है। ऐसे नहीं होता श्वेता जी कि तीन चार आलोचक बैठा दें और उनका चरित्र जो असली है वो
आलोचक नहीं है।
हम क्या कर सकते हैं कि जो आपके साझेदार थे वो आपके आलोचक बन चुके हैं।
उजागर भी ना होए और अकेले मैं जवाब देने के लिए हूं और मेरी को समय ना मिले।
मुझे नहीं याद आता है कि फौज का कोई भी व्यक्ति, कोई जनरल अगर आता हो तो वो आपसे सवाल पूछता था, लेकिन गलती है तो वो सवाल पूछ रहे हैं।
श्वेता जी आप, आप सुनिए, मैं
मुझे नहीं याद आता है कि कोई कश्मीरी पंडित आप लोगों के लिए इतने तल्ख तेवर रखता था।
श्वेता जी
इसीलिए यह मत कहिए कि आपका सहायक कौन कितना इसमें है, ढूंढ ढूंढ कर लाना पड़ेगा इस मुद्दे पर गौरव जी। और इसमें बीजेपी के दो प्रतिनिधि इस समय हमारे सामने बैठे हैं, आप अपनी बात पूरी कर लें, आप अभय दुबे का जवाब दे दें।
और मैंने ये बात तो कही नहीं भाटिया जी की जब जब भाजपा की
धन्यवाद।
आप उनको बोल
ढूंढ ढूंढ
सरकार है
लेने दीजिए अभय जी, अभय जी बोलने
के लाना नहीं
वहां कश्मीर और पंडितों का
दीजिए, अभय
पड़ेगा, प्लीज शांत
प्रश्न।
जी बोलने दीजिए जी
कराइए,
जी जी।
यही दिक्कत है।
श्वेता जी, अगर अगर इस तूतू में में से फुर्सत हो तो हम पंडितों की बात कर लें, जब आप मुझे भी कुछ मौका दे दीजिएगा
देखिए, ढूंढ ढूंढ के नहीं लाना पड़ेगा श्वेता जी, ये देखिए प्लीज श्वेता जी,
जी जी।
बोलने का।
श्वेता जी प्लीज शांत कराइए प्लीज। देखिए, ढूंढ के नहीं लाना पड़ेगा। एक सौ पैंतीस करोड़ भारतीय हैं जो भारतीय जनता पार्टी के साथ खड़े हैं और वो इसलिए खड़े हैं कि ईमानदारी से हमने आतंकवाद का खात्मा करने की ठोस कदम उठा के कोशिश करी है। मैं अब कुछ चीजें उजागर करता हूं आपके सामने। देखिए, सुशील पंडित जी का जो दर्द है वो मैं समझ सकता हूं और मैं एक ही बात कहूंगा, उन्होंने कहा जिहादियों का दिल। सुशील जी, जिहादियों का दिल नहीं जीता जा रहा है, जिहादियों का जिल दिल जो है वो चीर के हम दिखाएंगे कि कैसे बदला लिया जाता है, कैसे उनको ठीक किया जाता है। लेकिन ये भी सत्य है कि पाखंड क्या होता है। पाखंड ये होता है कि pakistan जब अपना डोजियर देता है तो राहुल गांधी का वक्तव्य उस पर होता है और क्या कहता है, इंटरनेट बंद मत करो, इंटरनेट मत बंद करो। यहां इंसानों की जान की बात है, ये इंटरनेट बंद करने पे हो हल्ला करते हैं। दूसरी बात, कांग्रेस ये भी बताए, ये कहते हैं अनुच्छेद तीन सौ सत्तर जो संशोधन किया गलत किया, आप उसके अभी भी समर्थन में हैं या वापस लाएंगे? ये इनकी दोगली नीति। तीसरी बात इनसे पूछिए,